नमस्कार, आप देख रहे हैं सन्मार्ग लाइव और मैं हूं manoj narayan singh. एक कहावत है, अपनी डफली अपना राग। Bihar में ये कहावत Mahagathbandhan पर चरितार्थ हो रही है। इस तरह से अगर देखा जाए तो Bihar में जो विधानसभा उपचुनाव होना है और एक लोकसभा पर क्षेत्र में उपचुनाव होना है, इसको लेकर के जिस तरह से राजनीतिक उठापटक चल रही है Mahagathbandhan में, इस तरह से कहा जा सकता है कि Mahagathbandhan टूट गया। मैं आपको प्रमाण भी दिखला रहा हूं, नेताओं का बयान भी मैं आपको सुनवा रहा हूं, लेकिन फिलहाल अभी ये समझने की ज़रूरत है कि जब आरजेडी ने दो कैंडिडेट को अपना सिंबल दिया, उसके बाद Mahagathbandhan में भूचाल क्यों आ गया। मांझी ने नाथनगर पर अपना दावा पहले ही पेश कर चुके हैं। उन्होंने तेजस्वी यादव से मिल करके नाथनगर पर अपनी उम्मीदवारी जता चुके थे। इसके बावजूद आरजेडी ने जिस तरह से नाथनगर और बेलहर में अपना सिंबल दे दिया, उसके बाद भूचाल आ गया। VIP ने भी सिमरी बख्तियारपुर पर अपना दावा ठोक दिया और ये मुकेश सहनी ने दावा कर दिया कि 28 तारीख को उनका कैंडिडेट नॉमिनेशन करेगा। कुल मिलाकर के कहा जाए तो आरजेडी, VIP और हम के बीच में महासंग्राम शुरू हो गया है। आरएलएसपी के नेता उपेंद्र कुशवाहा की तबीयत ठीक नहीं बताई जा रही है, वो अभी आराम फरमा रहे हैं। Congress का कोई अभी बयान आया हुआ नहीं है। हालांकि Congress चाह रही है कि सारे जो भी विधानसभा क्षेत्र हैं सब पर Congress इंडिपेंडेंट चुनाव लड़े, Mahagathbandhan से अलग हट करके लड़े। Bihar के नेताओं की ये चाहत है। लेकिन जिस तरह से आज राजनीतिक उठापटक Mahagathbandhan में शुरू हो गई है, ये साफ तौर पे कहा जा सकता है कि Mahagathbandhan टूट गया है। सबसे पहले आप आइए सुनिए दानिश रिजवान जो प्रवक्ता है हम के, उन्होंने क्या कुछ कहा। उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि आरजेडी के नेता तेजस्वी यादव तानाशाही तानाशाही कर रहे हैं। जब Mahagathbandhan में कोई नेता का चुनाव हुआ ही नहीं तो फिर नेता होने का क्या उनका औचित्य है। और ये जो दो, दो जगह जो उन्होंने सिंबल दिया है, इसका कोई औचित्य नहीं बनता है। आइए सुनते हैं दानिश रिजवान का।
से सिंबल बांट रहे हैं, वैसे लोग तो तानाशाही होंगे ना। अपने Mahagathbandhan में अपनी पॉलिटिकल पार्टी का एजेंडा आप चलाइए, ये कहीं से बर्दाश्त के लायक नहीं है और कोई सा भी नेता इस चीज को नहीं बर्दाश्त करेगा। ये पार्टियों का Mahagathbandhan है, किसी एक पार्टी का गठबंधन नहीं है कि आप अकेले मर्जी आए तो जिसको मर्जी आ रहे सिंबल बांट रहे हैं, इस पर हमें आपत्ति है। Mahagathbandhan की बैठक में तय होता और Mahagathbandhan के बिना बैठक के आप कैंडिडेट घोषित कर रहे हैं तो हम आपको नेता कैसे मान लेंगे?
तो अभी आपने देखा कि दानिश रिजवान ने साफ तौर पे कहा है कि जब Mahagathbandhan में नेता का चुनाव नहीं हुआ है, सीटों के बंटवारा का के लिए बैठकें नहीं हुई है, रजामंदी नहीं हुई है, इसके बावजूद दो सीट पर सिंबल बांट देना कोई उचित नहीं है।
अब मैं आपको सुनवा रहा हूं VIP के जो सुप्रीमो हैं मुकेश सहनी, Mahagathbandhan के घटक दल हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बजाबता सिमरी बख्तियारपुर पर अपना नॉमिनेशन देने का डेट भी बता दिया। आइए सुनते हैं मुकेश सहनी का क्या कहना है।
निश्चित तौर पे गलत हो रहा है, बगैर कोऑर्डिनेशन किए हुए, बगैर बात किए हुए इस तरीके से हो रहा है तो वो कहीं ना कहीं गलत है। और ये आरजेडी को सोचने की आवश्यकता है। मुकेश सहनी एक ही सीट पे दावा पेश किया और एक ही जगह हम लड़ाएंगे, बाकी जगह हम मदद करेंगे अपने सहयोगी दल को, जो सहयोगी दल सही से चलेगा। कोई अगर गलत चलेगा तो उनको हम मदद नहीं करेंगे। हाँ, आरजेडी अगर एक जगह अगर कैंडिडेट घोषणा करता तो हम उनको मदद जरूर करते, अगर चार जगह करेंगे तो हम चार जगह मदद नहीं करेंगे। वहाँ पे जो हमारे सहयोगी दल है उनको हम मदद करेंगे। मांझी जी नाथनगर में चुनाव लड़ाएंगे तो मांझी जी को मदद करेंगे, ना ही कि आरजेडी को मदद करेंगे।
तो अभी आपने सुना मुकेश सहनी का साफ तौर पे कहना है कि गठबंधन धर्म को निभाते हुए अगर जो घटक दल चलेंगे उनके साथ वो हैं, नहीं तो अगर Mahagathbandhan धर्म को नहीं निभाने वाले जो भी घटक दल हैं उसके खिलाफ वो लड़ेंगे और जो Mahagathbandhan धर्म को निभाएंगे उनके साथ वो सपोर्ट करेंगे। अब आपको सुनाते हैं मांझी जी, जो हम के सुप्रीमो हैं जीतन राम मांझी, उन्होंने क्या कहा। उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि नाथनगर से आरजेडी अपना कैंडिडेट वापस ले, नहीं तो नाथनगर में वो चुनाव पर उतरेंगे, चुनाव मैदान में उतरेंगे। तो इस तरह से कहा जा सकता है कि Revolt शुरू हो गया है Mahagathbandhan में। आपने तीनों का आपने बयान सुना, तीनों नेताओं का। पहले आप सुनिए जीतन राम मांझी ने क्या कुछ कहा है।
चार चार का नंबर ज़्यादा है कि एक का नंबर ज़्यादा है? अगर Mahagathbandhan में उनको रखना होगा तो वो विड्रॉ करेंगे अपने कैंडिडेट को, हमारे कैंडिडेट को समर्थन करेंगे। अगर Mahagathbandhan को उनको कोई जरूरत नहीं होगी तो अपना कैंडिडेट को उतारेंगे। सब बात तो है।
अलग लड़ेंगे चुनाव।
अब एक ही बात को पचास बार नहीं कहा जाता है।
अभी आपने जीतन राम मांझी को सुना, हम के जो प्रवक्ता हैं दानिश रिजवान को भी सुना, VIP के जो सुप्रीमो हैं, Mahagathbandhan के घटक दल हैं और तेजस्वी के काफ़ी करीब माने जाते रहे हैं लोकसभा चुनाव में, उनका क्या कुछ कहना है। तो इस तरह और अभी आरएलएसपी और Congress की चुप्पी है, तो इस तरह से कहा जा सकता है कि जिस तरह से हम VIP और आरजेडी के तेवर हैं, Mahagathbandhan टूट गया है। अगर आरजेडी नाथनगर से अपना कैंडिडेट ड्रॉ नहीं करता है, वैसी स्थिति में हम अपना उम्मीदवार वहां से खड़ा करेगा और जब हम के, जब हम का कैंडिडेट वहां से होगा तो वैसी स्थिति में मुकेश सहनी हम के साथ जाएंगे, नहीं कि आरजेडी के साथ। तो इस तरह से कहा जा सकता है कि Mahagathbandhan टूट गया है। सहयोगी अजय के साथ manoj narayan singh, सन्मार्ग live, patna. Bihar झारखंड सहित देश विदेश की तमाम खबरों से अपडेट होते रहने के लिए sanmarg लाइव को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं।